मोहाली की पिच किसके लिए मददगार? बल्लेबाज बरसाएंगे बल्ले से रन या गेंदबाज की होगी चांदी? दोनों कप्तानों की है अपनी अपनी परेशानी, एक को तलाक ने तोड़ा, दूसरे को भगवान ने दी नई जिंदगी। पंजाब वर्सेस दिल्ली की कैसी होगी प्लेइंग 11? फोटोशूट में क्यों नहीं पहुंचे धवन? अब पता चली बड़ी वजह। 23 मार्च की शाम 3:30 बजे मोहाली के IS Bindra stadium में आईपीएल का दूसरा मुकाबला खेला जाना है, जिसे लेकर फैंस के मन में कई तरह के सवाल हैं, जैसे पिच कैसी होगी, बल्लेबाज को मदद मिलेगी या गेंदबाज कहर बरपाएंगे, कहीं मौसम खेल तो नहीं बिगाड़ेगा। तो एक एक हर सवाल का जवाब समझने की कोशिश करते हैं। फिर यह भी बताते हैं कि धवन तलाक का दर्द लेकर पिच पर उतरेंगे तो उनका व्यवहार कैसा होगा। क्या किंग्स 11 पंजाब से नाम बदलकर पंजाब किंग्स नाम रखने वाली टीम इस बार पुराने रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या दिल्ली कैपिटल्स की दोबारा कमान संभालने वाले पंत नई जिंदगी में नया खेल दिखाएंगे? Bindra stadium Mohali pitch report. Mohali के पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम की पिच पर अक्सर घास देखने को मिलती है। मोहाली की पिच तेज गेंदबाजों के लिए काफी ज्यादा असरदार साबित होती है। मैच के शुरुआत में यहां तेज गेंदबाजों की ज्यादा स्विंग मिलती है, जिससे बल्लेबाजों को काफी परेशानी होती है। हालांकि जैसे जैसे मैच मोहाली में आगे बढ़ता जाता है, वैसे वैसे विकेट सपाट होती जाती है। ऐसे में बल्लेबाज फिर जमकर रन बनाते हैं और यहां गेंद बल्ले पर अच्छी तरह से आती है। इसका मतलब यह हुआ कि जो टीम पहले टॉस जीतेगी उसे शुरुआत में रन बनाने में थोड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ सकता है, पर उसके बाद दर्शकों का रोमांच बढ़ जाएगा। हालांकि सबसे बड़ा सवाल मौसम का है कि कहीं इंद्रदेव खेल तो नहीं बिगाड़ेंगे। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक मौसम रिपोर्ट 23 मार्च को मोहाली का मौसम सामान्य रहेगा। तापमान 32 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। आसमान में थोड़े बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश की आशंका ना के बराबर है। यानी बारिश खेल नहीं बिगाड़ेगी, बल्कि जो टीम हारेगी वो अपना खेल खुद बिगाड़ेगी। फैंस के बीच में इस बात की भी चर्चा है कि क्या चेन्नई सुपर किंग्स की तरह पंजाब भी अपना कप्तान बदलने वाली है, क्योंकि 21 मार्च की शाम आईपीएल की सभी टीमों के कप्तान की जो फोटो आई तो उसमें शिखर धवन नहीं दिखे। उनकी जगह उप कप्तान जितेश शर्मा ने पोज दिए, जिसके बाद तरह तरह के सवाल उठने लगे। बाद में दो तरह की थ्योरी सामने आई। पहली, धवन की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, इसीलिए फोटो शूट में नहीं पहुंच पाए। उनकी जगह जितेश शर्मा को भेजने का फैसला धवन के मना करने के बाद ही हुआ। दूसरी, तलाक के बाद से धवन थोड़ा मीडिया और कैमरे के सामने आना कम पसंद कर रहे हैं। अपने इंस्टाग्राम पर रील्स अपलोड करते हैं, मां के साथ ही ज्यादातर वक्त बिताते हैं। धवन की बातों में कभी कभी इसका दर्द भी साफ नजर आता है और ये दर्द जब खेल में परिवर्तित होता है तो इसके दो ही परिणाम हो सकते हैं, या तो परफॉर्मेंस अचानक से हाई हो जाएगा जैसा कि शमी ने दिखाया, या फिर इस चक्कर में खेल वाला परफॉर्मेंस भी खराब हो सकता है। 2 महीने पहले यानी कि जनवरी 2024 में धवन ने कहा था, जब मैं एक हफ्ते के लिए ऑस्ट्रेलिया में अपने बेटे से मिलने जाता था तो वो मुझसे केवल कुछ घंटे के लिए मिलता था। मैं उसके साथ क्वालिटी टाइम बिताना चाहता हूं कि वो मेरी बाहों में सोए। मैं उसे कसकर गले लगाना चाहता हूं, उसे पिता का प्यार देना चाहता हूं जिसका वो हकदार है। पिछले 5-6 महीने से मेरे उससे कोई बात नहीं हुई है। धवन ने अक्टूबर 2012 में आयशा मुखर्जी से शादी की थी। धवन से शादी से पहले ही आयशा की 2 बेटियां थीं। करीब 10 साल तक साथ रहने के बाद धवन ने मानसिक यातना का आरोप लगाते हुए तलाक की याचिका दाखिल की। अदालत ने तलाक दे दिया। उस दौरान धवन को टीम से भी ड्रॉप किया गया। 38 साल के धवन के करियर में अब क्रिकेट के ज्यादा दिन नहीं बचे हैं।
जबकि उनका मुकाबला जिस टीमों से होने वाला है उसके कप्तान ऋषभ पंत एक युवा खिलाड़ी हैं और हादसे के बाद उन्हें दूसरी जिंदगी मिली है। पंत ने खुद बताया कि मैं बता नहीं सकता कि कैसा महसूस कर रहा हूं, ये दूसरे जन्म की तरह है। दिल्ली कैपिटल्स की टीम भी अपने कप्तान के वापस आने से जोश में है। ऐसे में दोनों टीमों की प्लेइंग 11 और इनके रिकॉर्ड पर नजर डालना बेहद जरूरी हो जाता है। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें तो Punjab Kings versus Delhi Capitals head to head record, दोनों टीमों के बीच में आईपीएल में कुल 32 मुकाबले खेले गए हैं। बड़ी बात यह है कि इनमें से 16 बार दिल्ली कैपिटल्स ने और 16 बार पंजाब किंग्स ने जीत दर्ज की है, यानी दोनों का पलड़ा बराबर है। हालांकि मैच चूंकि पंजाब किंग्स के गढ़ यानी कि मोहाली में हो रहा है तो इसका फायदा पंजाब किंग्स को मिल सकता है। दिल्ली की टीम पर अपने घर से बाहर मैच खेलने का एक अलग तरह का दबाव होगा। पंजाब किंग्स के लिए मोहाली का मैदान होम ग्राउंड है और होम ग्राउंड का फायदा अक्सर टीम को मिलता है। ऐसे में अगर पंजाब किंग्स की टीम की बात करें तो धवन इन 11 खिलाड़ियों को पहले मैच में मौका दे सकते हैं। पंजाब किंग्स की संभावित प्लेइंग 11: शिखर धवन कप्तान, Jonny Bairstow, Prabhsimran Singh, Liam Livingstone, Jitesh Sharma, Sam Curran, Harshal Patel, Harpreet Brar, Kagiso Rabada, Rahul Chahar और अर्शदीप सिंह। कप्तान शिखर धवन की पारी की शुरुआत करने के लिए पहुंचेंगे, इसमें ज्यादा शक नहीं होना चाहिए। वहीं उनके जोड़ीदार के रूप में टीम के पास दो विकल्प हैं। इंग्लैंड के धाकड़ बल्लेबाज जॉनी बेयरस्टो और भारत के उभरते हुए सितारे प्रभसिमरन सिंह। प्रभसिमरन सिंह ने पिछले ही साल की आईपीएल में एक शतक जड़कर अपने हुनर का प्रदर्शन किया था, लेकिन इतना तय है कि नंबर 2 और 3 पर यही खिलाड़ी खेलेंगे। इसके बाद चौथे नंबर के लिए लियाम लिविंगस्टोन को मौका मिल सकता है। विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर जितेश शर्मा की जगह करीब करीब पक्की है। गेंदबाजी सेक्शन की बात करें तो पंजाब किंग्स की गेंदबाजी काफी मजबूत नजर आती है। हर्षल पटेल बल्ले से भी कुछ योगदान दे सकते हैं, साथ ही वो आखिरी ओवर्स के कमाल के गेंदबाज हैं। उनका साथ हरप्रीत बराड़, कगिसो रबाडा देते हुए नजर आ सकते हैं। राहुल चहर स्पिन की गेंदबाजी संभालेंगे और अर्शदीप सिंह जैसा युवा स्टार तो टीम के पास है ही। टीम के पास अच्छे विदेशी खिलाड़ियों की लंबी फौज है, लेकिन प्लेइंग 11 में केवल 4 ही खेल सकते हैं। इसलिए हो सकता है कि कप्तान धवन बदल बदल कर खिलाड़ियों को आजमाएं। इनके अलावा इंपैक्ट प्लेयर के रूप में ऋषि धवन और अथर्व ताइडे की एंट्री हो सकती है। अर्शदीप सिंह, सैम करन और कगिसो रबाडा के कंधे पर गेंदबाजी छोर को मजबूत करने की जिम्मेदारी होगी, जबकि ओपनिंग में उतरने वाले धवन टीम को एक बड़े लक्ष्य की ओर ले जाना चाहेंगे। हालांकि यह आसान इसलिए नहीं है क्योंकि दिल्ली कैपिटल्स की टीम में एक से एक बड़े धुरंधर बैठे हैं, जिनमें से टॉप 11 खिलाड़ियों को पंत प्लेइंग 11 में मौका दे सकते हैं। दिल्ली कैपिटल्स की संभावित playing 11: Prithvi Shaw, David Warner, Mitchell Marsh, Rishabh Pant, Tristan Stubbs, Jake Fraser, Lalit Yadav, Axar Patel, Kuldeep Yadav, Mukesh Kumar, Khaleel Ahmed और एनरिक नॉर्टजे। दिल्ली कैपिटल्स की प्लेइंग 11 की बात करें तो पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर पारी का आगाज करेंगे। वहीं 3 नंबर पर मिचेल मार्श और 4 नंबर पर कप्तान ऋषभ पंत खेलते दिखेंगे। इसके बाद 5 नंबर पर टीम युवा जेक फ्रेचर, या फिर ट्रिस्टन स्टब्स में से किसी एक को मौका दे सकती है। वहीं फिर ललित यादव और अक्षर पटेल दिखेंगे। दिल्ली की गेंदबाजी भी काफी सॉलिड दिख रही है। मुकेश कुमार और एनरिक नॉर्टजे के साथ खलील अहमद तेज गेंदबाजी विभाग संभाल सकते हैं। वहीं स्पिन विभाग की जिम्मेदारी कुलदीप यादव और अक्षर पटेल के कंधे पर रहेगी। वहीं ललित यादव भी इनका साथ देते हुए दिखाई देंगे। अक्षर और कुलदीप ने कई मैचों में कमाल दिखाया है, इसीलिए दिल्ली के पास एक अच्छा मौका होगा। फिर भी मैच में कुछ भी पहले से निश्चित नहीं होता है। कभी कभी कम रन बनाकर भी टीम जीत जाती है और कभी कभी बड़ा स्कोर करके भी टीम हार जाती है। धवन की टीम एक बार फाइनल में पहुंची है, जिसे कोलकाता नाइट राइडर्स ने हराया था। तो वहीं दिल्ली कैपिटल्स की टीम साल 2019 से लगातार 3 बार प्लेऑफ में पहुंची है। साल 2020 में फाइनल में जगह बनाई, लेकिन मुंबई इंडियंस से उसे हार झेलनी पड़ी। ऐसे में अब देखने वाली बात यह होगी कि कौन सी टीम किस पर भारी पड़ती है। अपने पहले मैच में धवन के धुरंधर जीत का स्वाद चखते हैं या फिर ऋषभ पंत जोरदार वापसी करते हैं। बतौर फैंस आप किस टीम को जीतता देखना चाहेंगे, कमेंट कर बताएं।